मेहमान से पहले एलआईसी।
नमस्कार किसान भाइयों बहनों, khet khalihaan के एक नए अंक में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अदिति शर्मा। किसान भाइयों बहनों, khet khalihaan एक ऐसा कार्यक्रम है जिसके जरिए हम आप तक पहुंचाते हैं खेती किसानी से जुड़ी कुछ ऐसी जानकारियां जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी खेती किसानी को उन्नत बना सकते हैं। और आज के हमारे इस कार्यक्रम में हम आपको बताने वाले हैं किन्नू के बागों की देखभाल और साथ ही लेमन ग्रास की खेती के बारे में। तो फिर आइए आज के हमारे इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। किसान भाइयों बहनों, इस मौसम में हमारे किन्नू के बागों में कुछ सस्य क्रियाएं करने की ज़रूरत होती है ताकि हम अपने जो किन्नू हैं उन्हें किसी भी तरह के रोग, कीट वगैरह से बचा सकें। और ऐसे में आप कौन-कौन से प्रबंधन कार्य कर सकते हैं, किस प्रकार बेहतर देखभाल कर सकते हैं, आइए इन बातों की जानकारी के लिए आपको दिखाते हैं ये खास रिपोर्ट।
किसान भाइयों, जैसा कि आपको मालूम है कि किन्नू जो है नींबू वर्गीय फसलों में अपना विशेष स्थान रखता है। इसका छिलका न तो संतरे की तरह बहुत ही ढीला होता है और न माल्टा की तरह सख्त होता है। इस किन्नू की खास विशेषता यह है कि ये जो है इसके फल जो है काफ़ी रसदार होते हैं और एक फल में करीब 55 से साठ परसेंट जूस उसमें से निकलता है और विटामिन सी से भरपूर होते हैं। प्रति सौ में ग्राम फल में जो है पैंतालीस से पचास मिलीग्राम विटामिन सी होता है और 40 से 45 ग्राम कैल्शियम होता है। इसके फल जो है बहुत ही आकर्षक रंग के होते हैं और इसकी अधिक उत्पाद उत्पादन होने की वजह से जो है किसान भाइयों आजकल जो है इसको लगा रहे हैं। जहाँ तक किन्नू का खेती का प्रश्न है, इसकी जो है खेती सफलतापूर्वक जो है मैदानी इलाकों में भी की जा सकती है, जैसे कि जम्मू कश्मीर है या फिर निचले इलाकों में जैसे हिमाचल प्रदेश का धौला कुआँ है, किन्नू की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। जहाँ तक इसके खेती, इसके मिट्टी की सवाल है, इसकी मिट्टी जो है या तो रेतीली मिट्टी हो या ये रेतीली दोमट मिट्टी जो है इसके लिए उपयुक्त होती है। और पीएच जो है, इसका पीएच जो है साढ़े सात से आठ के बीच में होना चाहिए। किसान भाई किन्नू लगाने के पहले कुछ विशेष चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। पहले सबसे पहले कि वो अपने मिट्टी का परीक्षण करा लें और परीक्षण कराने के बाद ये देख लें कि उसका पीएच जो है करीब साढ़े सात से आठ के बीच में है, विद्युत चालकता इसका 0.5 डेसी साइमंस के बीच में है। और विशेष तरह से ध्यान देने वाली बात यह है, जब मिट्टी परीक्षण करते हैं तो उसमें कि कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा होती है। अगर मिट्टी में कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा जो है 10% या 5% से 5 या 10% से अधिक हो तो किन्नू की, की बाग बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि ऐसी स्थिति में क्या होता है कि किसान भाई जिसमें जिस मृदा में जो है कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अधिक होती है, किन्नू जगह की बाग जब लगाते हैं तो क्या होता है कि 2-3 साल बाद जो है धीरे-धीरे पौधा सूखने लगता है और उसके बाद जो है पूरे पूरे पौधे मर जाते हैं। तो जिस मृदा में कैल्शियम कार्बोनेट हो अधिक हो उसमें किन्नू, किन्नू बिल्कुल ना लगाएं।
और उसके बाद जहाँ तक किन्नू लगाने का प्रश्न है कि किन्नू को कब लगाया जा सकता है, तो इसे दो महीने जो है सबसे इसके लिए उपयुक्त होते हैं। एक तो होता है कि इस समय बिल्कुल ये सही समय है, ये फरवरी मार्च का समय, लेकिन ऐसी स्थिति में किन्नू किसान भाई <clears throat> किन्नू को लगा सकते हैं जिनके पास सिंचाई के साधन उपलब्ध हों इस समय, यानी कि फरवरी मार्च में। अगर किसान भाइयों के पास जो है सिंचाई के साधन उपलब्ध न हो तो ये इस समय किन्नू न लगाएं और <clears throat> सिंचाई न होने की अवस्था में आप जुलाई अगस्त में लगा सकते हैं। लेकिन जिन किसान भाइयों के पास सिंचाई के साधन हैं अभी फरवरी मार्च में लगा सकते हैं। किन्नू लगाते समय जो विशेष ध्यान देने वाली बात है कि उसमें जो है गड्ढा, कि गड्ढे की आकार जो है बिल्कुल सही होनी चाहिए, क्योंकि कई बार ये देखा गया है कि किसान भाई जो है वो नर्सरी से जो है पौधे लाते हैं, लाने के बाद जितनी बड़ी उसकी पिंडी होती है उतनी ही बड़े गड्ढे खोद करके फिर उसके बाद लगा देते हैं। और उसके बाद एक दो साल बाद आकर के वो कहते हैं कि साहब मैंने किन्नू लगाया था और किन्नू हो नहीं रहा है। तो ये छोटी छोटी जो त्रुटियां हैं जो मैंने आपको बताया कि कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए मृदा में, या गड्ढे के आकार बिल्कुल सही होने चाहिए। कम से कम जो है साठ बाई साठ बाई साठ सेंटीमीटर का गड्ढा खोद करके और फिर जो है किन्नू का पौधे लगाएं। लगाते समय ये ध्यान दें कि गड्ढे भरते समय अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद हो, सड़ी हुई गोबर खाद को अच्छी तरह से मिला लें, गोबर की खाद कच्चा ना हो। अगर गोबर की खाद कच्चा रह जाता है तो उसमें जो है दीमक होने के, दीमक के प्रकोप की संभावना ज़्यादा होती है। तो दीमक से बचाव के लिए जो है उसमें जो है आप क्लोरोपाइरीफॉस दो एम एल क्लोरोपाइरीफॉस प्रति लीटर पानी में डाल करके बाल्टी में अच्छी तरह से घोल लें और गड्ढे की भराई करने के बाद जो है उसको गड्ढे में उस पानी को डाल दें, जैसे कि दीमक का प्रकोप ना हो। उसके बाद फिर आप पौधे लगा सकते हैं। तीसरा ये है कि इस समय जिनके बाग बड़े हो गए हैं, जैसे कि जिसके पास चार से पाँच साल के बाग हैं, तो क्या-क्या क्रियाएँ करनी चाहिए कि किन्नू में। आप इस समय देख रहे होंगे कि किन्नू के फल जो है टूट गए हैं और जो किसान भाई अभी तक किन्नू के फल रखे हुए हैं उनको ये सलाह दी जाती है कि अब जो है फल तोड़ लें, क्योंकि ये बिल्कुल सही समय है, अब नई पत्ती आने वाली हैं। तो जो क्रियाएँ इस समय के किसान भाइयों को करना चाहिए वो ये है कि बिल्कुल khet में जहाँ किन्नू लगी हुई हो बिल्कुल हल-, हल्की जुताई कर लें, गहरी जुताई ना करें, क्योंकि गहरी जुताई करने पे जो है फल वृक्षों को जो है नुकसान होता है, क्योंकि उनके जड़ें जो हैं ऊपरी स्तर पे होती हैं। तो आप बिल्कुल हल्की जुताई करें। जुताई करने के बाद दूसरा जो ये होता है क्रिया जो करनी चाहिए कि वो देख लें कि किन्नू में जो है आ, कुछ बाग जो है आ, कुछ डंठल या कुछ शाखाएं जो हैं वो सूख जाती हैं, तो इसमें कटाई छटाई की आवश्यकता होती है। जो सूखे टहनियाँ हैं उनको काट दें। काटने के बाद जो है उस पर जो है बोर्डेक्स पेस्ट या डाइथेनियम 45 का लेप जरूर अवश्य लगाएं, क्योंकि ऐसे में क्या होता है कि फफूंद की, अगर आप बोर्डेक्स पेस्ट या लेप नहीं लगाते हैं तो फफूंद की संभावनाएं, उसका प्रकोप की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। तो कटाई छटाई करने के बाद जो है आप जो और जो सबसे ज़रूरी क्रिया है वो आप देखेंगे कि इस समय जो है फरवरी में, यानी कि 20 से 25 फरवरी या फरवरी के अंतिम सप्ताह में जो है नई पत्तियां आनी शुरू हो जाती हैं। और जब नई पत्तियां आती हैं तो उसमें कई तरह के कीटों का प्रकोप होता है, जैसे कि एक सिट्रस सीला है या माइट्स का प्रकोप होता है या फिर उसके बाद वाइट फ्लाई का प्रकोप होता है। तो ऐसी स्थिति में पौधों को बचाना आवश्यकता है। सबसे ज़्यादा प्रकोप कई बार देखा गया है कि मिलीबग का भी प्रकोप बहुत अधिक होता है, जो कि पपीता और आम पे भी आता है, तो इसको बचाना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, जैसे कि आपको अगर वाइट फ्लाई का प्रकोप है या सिट्रस सीला का प्रकोप होता है तो उसमें जो है आप इसकी इमिडाक्लोप्रिड या का स्प्रे करना चाहिए और करीब 0.5 एम एल प्रति लीटर के हिसाब से पानी में डाल करके उसका स्प्रे करते हैं मिलीबग को बचाव के लिए। मिलीबग के इस समय जो है ज़मीन से निकल करके पूरी टहनियों पे चढ़ना शुरू हो जाती हैं और धीरे धीरे देखेंगे कि पूरा जो है पेड़ जो है वो मिलीबग से ढक जाता है। तो उसके लिए मार्शल या कार्बोफ्यूरॉन जो आता है डेढ़ एम एल प्रति लीटर पानी में घोल करके उसको छिड़काव करना चाहिए। तीसरी जो सबसे मुख्य समस्या जो किन्नू में आती है वो है एक फाइटोप्थोरा बीमारी आती है। फाइटोप्थोरा जो होता है कि वो तने से शुरू होता है, धीरे धीरे पेड़ सूख करके मुरझाने लगते हैं। तो फाइटोप्थोरा का प्रकोप जो है वो अधिक पानी की वजह से होता है। जैसे कि आप कोशिश ये करें कि पानी जो है तने के पास जो है ज़्यादा इकट्ठा ना हो। अगर पानी ज़्यादा इकट्ठा होता है तो उसमें आप देखेंगे कि फाइटोप्थोरा का प्रकोप होता है। पहले तने से गोंद का रिसाव होता है और रिसाव होने के बाद जो है फाइटोप्थोरा की इन्फेक्शन होती है और धीरे धीरे पूरा पेड़ जो है वो सूखने लगता है। और ये भी ध्यान में रखें कि जैसे ही मौसम ख़त्म होता है, चाहे वो बारिश का मौसम ख़त्म हो या गर्मी शुरू होने वाली हो, तो बोर्डेक्स पेस्ट का लेप आप ज़रूर करें। और बोर्डेक्स पेस्ट बनाने की विधि भी मैं आपको बता देता हूँ। कई कई किसान भाई को जो है बोर्डेक्स पेस्ट बनाना नहीं आता होगा, तो उसमें जो है एक किलो चूना जो है आप पाँच लीटर पानी में भिंगा लें, एक किलो कॉपर सल्फेट आप पाँच लीटर पानी में भिंगा लें और फिर एक रात तक उसको भींगे रहने दें। अगले दिन जब आएँ तो आप जो है दोनों को, यानी कि जो कॉपर सल्फेट का घोल है और जो चूने का घोल है, एक तीसरी उसमें जो है बाल्टी में आप मिलाएं और मिलाते हुए उसको चला चलाते रहें तो देखेंगे कि आप बिल्कुल जो है वो पेस्ट की तरह हो जाता है। तो ये पेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी होता है। एक तो आप गर्मी शुरू होने के पहले ये बिल्कुल उचित समय है, फरवरी मार्च में आप लगा लीजिए, और एक बरसात शुरू होने के पहले जो है जुलाई अगस्त में जो है आप इसका लेप कर सकते हैं। तो इन चीज़ों पर अगर आप ध्यान देते हैं तो आप किन्नू की बागवानी जो है सफलतापूर्वक कर सकते हैं।
तो जान लिया आपने किन्नू के बागों की देखभाल आप बेहतर तरीके से किस प्रकार कर सकते हैं, कैसे अपने बागों को सुरक्षित बनाए रख सकते हैं। इसी के साथ कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए दूरदर्शन किसान पर और देखते रहिए हमारा कार्यक्रम khet khalihaan.
उपज के भाव ताव, आवक का हाल चाल, आयात निर्यात पर पैनी नजर, जानकारों की सटीक सलाह। सिर्फ मंडी खबर में सोमवार से शनिवार सुबह आठ बजकर पांच मिनट पर।
बादलों की लुका छिपी, बारिश का हाल, बर्फ की चादर, बदलता रुख हवाओं का और मौसम के लिहाज से कैसे करें खेती और भी बहुत कुछ। मौसम खबर लाइव रोजाना सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर, शाम पाँच बजे और सात बजकर तीस मिनट पर।
पचास साल से लगातार krishi दर्शन है आपके साथ। खेती की नई तकनीकों से लेकर किसानों की हर समस्या का हल। जारी है krishi दर्शन का ये सफर। किसान चैनल के साथ सोमवार से शुक्रवार शाम पाँच बजकर तीस मिनट पर।
ब्रेक के बाद किसान भाइयों बहनों, khet khalihaan कार्यक्रम में आप सभी का फिर से स्वागत है। आप पारंपरिक फसलों की खेती तो करते ही हैं, लेकिन अगर अन्य फसलों का भी आप चुनाव कर लेंगे तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा साबित हो सकता है। जैसे कि हम बात करें लेमन ग्रास की खेती की, इसको करते वक्त कौन सी सावधानियां बरतने की जरूरत है जिससे आप इसका अच्छा उत्पादन हासिल कर सके, इसकी जानकारी होना बेहद जरूरी है। आइए आपको बताते हैं लेमन ग्रास की खेती के बारे में।
लेमन ग्रास एक इम्पॉर्टेंट आरोमेटिक फसल है। ये फसल से हमको सिट्राल तेल मिलता है। ये डिस्टिलेशन करके ये तेल निकाल सकते हैं। ये तेल में सिट्राल कंटेंट इम्पॉर्टेंट है। ये तेल से सिट्राल से अल्फा आइनोन, बीटा आइनोन मिल सकते हैं। ये बीटा आइनोन से विटामिन ए संश्लेषित किया जाता है। ये पौधा से ये पत्ता के यूज़ का उपयोग करके चाय भी बना के पी सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो कई तरह के गुणों से भरपूर होती है लेमन ग्रास की फसल। तो ऐसे में आपसे जानना चाहूँगी कि किस तरह की जलवायु होनी चाहिए इसे लगाने के लिए और कहाँ-कहाँ हमारे देश में लोग इसकी खेती कर सकते हैं।
इसका जलवायु के लिए शीतोष्ण और समशीतोष्ण जलवायु आवश्यकता है, अच्छे से आता है। इसका अधिक आर्द्रता और गर्मी जलवायु और धूप ज़्यादा होना चाहिए। इसका जलवायु अच्छी में आता है। इसका कहीं प्रकार भी मिट्टी में भी अच्छा आ सकते हैं। बारिश के आधार में भी ये खेती कर सकते हैं। इसका खेती करने के लिए अलग अलग राज्य में मतलब कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश, गुजरात सब राज्य में ये ये खेती करने के आवश्यकता है।
जी बिल्कुल, तो इस तरह की जलवायु जो है वो इसकी खेती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती है। और जैसे आपने जिक्र किया कर्नाटका है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश वगैरह के इलाके हैं, यहाँ पर इसकी खेती करना ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। अब मैं आपसे जानना चाहूँगी मिट्टी कैसी होनी चाहिए इसकी खेती के लिए?
इसका मिट्टी की sandy loam soil to loamy soils में अच्छा होता है। ब्लैक सॉइल भी, भी कर सकते हैं, बट इसका पीएच न्यूट्रल होना चाहिए। सेवन पॉइंट फाइव टू आठ तक अच्छा मिलता है। इवन सम सलिनिटी सॉइल में भी, मिट्टी में भी ये खेती कर सकते हैं।
जी, लवणीय मिट्टी में भी इसकी खेती की जा सकती है। जैसे अभी आपने जिक्र किया कि दक्षिणी भाग में ज़्यादा इसकी खेती जो है लोग अपनाते हैं, क्या देश के अन्य भागों में भी इसकी खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है?
हाँ, इसके दक्षिण भारत में भी और उत्तर भारत में भी ये अनुकूल है खेती करने के लिए लेमन ग्रास। और Madhya Pradesh, UP, Bihar, Punjab, north east states, Assam, वो वो, वो राज्य पे भी खेती का अनुकूल है ये फसल, फसल खेती करने के लिए।
जी बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे इस वक्त हम गुजरात की भूमि पर खड़े हुए हैं, गुजरात में हम देख रहे हैं यहाँ पर आसपास लेमन ग्रास की फसल लगी हुई है, यहाँ के किसान भी इसकी खेती से जुड़े हुए हैं।
इसका खेती कर रहे हैं हम संस्थान से संपर्क करके हमारा से ये पौधा लेके वो खेती कर रहे हैं। वडोदरा में ये किसान लोग भी बहुत ये खेती कर रहे हैं लेमन ग्रास के लिए।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, तो केवल दक्षिण इलाकों तक ही नहीं बल्कि अन्य क्षेत्रों में भी इसकी खेती बेहतर तरीके से की जा सकती है, सफलतापूर्वक की जा सकती है। अब बात आती है यहाँ पर इसकी प्रजाति की, तो कौन-कौन सी प्रजातियां हैं इसकी जिनका चुनाव कर सकते हैं हमारे किसान?
इसका प्रजाति ज़्यादा है। इसमें आपको सभी जगह में अलग अलग राज्य में के ये सुगंधी ओडी नाइनटीन ये वैरायटी अनुकूल है और इत्यादि वैरायटीज है। इसमें Pragati, Praman, Krishna, Kaveri, R R L सोलह, आर आर एल अड़तालीस, सी के पी पच्चीस है इत्यादि है।
जी बिल्कुल, तो ये तमाम प्रजातियां हैं जिनका चुनाव हमारे किसान जो हैं वो कर सकते हैं, खेडूत भाई कर सकते हैं। बिल्कुल, अब मैं आपसे जानना चाहूँगी डॉक्टर पुलैया इसके बारे में कि पौध तैयारी कैसे करें हमारे किसान।
लेमन ग्रास खेती करने के लिए पौधा दो तरह से कर सकते हैं। एक एक के बीज द्वारा भी कर सकते हैं, दूसरा स्लिप्स कलम से भी कर सकते हैं। बीज से करने ते करने के लिए केरला में, केरला राज्य में किसान लोग वो बीज ब्रॉडकास्ट करता है। उसको ब्रॉडकास्ट करने के लिए 20 किलो बीज चाहिए। दूसरा मेथड में स्लिप से कर सकते हैं। स्लिप मतलब एक साल पुराने स्लिप से आप रोपाई कर सकते हैं। वो पुराना जड़ जड़दार वो स्लिप अच्छे से तेल होना चाहिए, वो सस्ता अच्छा होना चाहिए, उसी पुराना स्लिप से आप खेती कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो बीजों के ज़रिए भी की जा सकती है और साथ ही साथ आपने जिक्र किया स्लिप यानी कलमों के ज़रिए भी खेती की जा सकती है, लेकिन वो कलम जो है एक साल पुरानी होनी चाहिए। बिल्कुल, अब अब बारी आती है कि अगर बीज से कर रहे हैं तो उसके लिए क्या-क्या तैयारियां करनी है, खासतौर पर नर्सरी की तैयारी करते हैं तो क्या-क्या कार्य करने चाहिए?
बीज से बीज से खेती करने से लिए आपको 20 किलो बीज चाहिए। उसका नर्सरी में डालना है। पहले नर्सरी में आप ये एक एक मीटर का विड्थ और आपका कितना कन्वीनियंट होता है उतना लंबा से चार चार मीटर और पाँच मीटर भी नर्सरी बेड कर सकते हैं। ये वन टेंथ ऑफ ज़मीन का आप मतलब एक हेक्टेयर के आ, कितना चाहिए बीज बीस किलो के उसके वन वन टेंथ ऑफ आपका ज़मीन में नर्सरी डाल सकते हैं। आप ये बीज में आप नर्सरी में लाइन सोइंग करना पड़ेगा। लाइन सोइंग करने के बाद में आप मिट्टी सीड डालने के बाद थोड़ा मल्चिंग घास भी ऊपर रख सकते हैं। बाद में आप पानी देने पड़ेगा। आप ये बेड देखने पड़ेगा, पानी का ज़रूर है आप इंटरवल में देना है जर्मिनेशन आने तक।
जी बिल्कुल, तो हमारी नर्सरी में पौध तैयार हो गई, उसके बाद क्या कदम उठाने चाहिए? अगर अब हम बात करते हैं जो हमारा khet है उसमें रोपाई किस प्रकार की जाए?
नर्सरी में वो पौधा फसल तैयार होने के बाद आपका लगभग दो महीना तीन महीने में वो पौधा तैयार होता है। उसके एक पौधा में एटलीस्ट दस पत्ता तैयार होना चाहिए। उसके बाद में आप फील्ड में रोपाई कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो इतना समय लगता है हमारी पौध को तैयार होने में और उसके बाद हम जो khet है उसमें रोपाई कर सकते हैं। रोपाई करते समय किन बातों का ध्यान रखा जाए?
रोपाई करने से टाइम में ये पौधा आठ से दस दस सेंटीमीटर डेप्थ से आप प्लांटिंग करना है। इसका प्लांटिंग का मतलब स्पेसिंग बोलते हैं, उसका स्पेसिंग में साठ बाई साठ सेंटीमीटर में आप
जी, साठ बाय साठ की दूरी होनी चाहिए एक पौध और दूसरी पौध में।
दूरी होना चाहिए। हाँ, एक लाइन से लाइन साठ और पौधा से पौधा साठ का सेंटीमीटर दूर होना चाहिए।
जी जी बिल्कुल, तो रोपाई करते समय आपको दूरी का ध्यान रखना भी बेहद ज़रूरी हो जाता है। ये तो बात हो गई कि नर्सरी के बाद जब हम khet में रोपाई कर रहे हैं। एक और तरीका आपने बताया था कलमों के ज़रिए भी लगाई जा सकती है, तो कलमों के ज़रिए अगर हमारे किसान लगा रहे हैं तो क्या सावधानियां बरतें?
बीज से करने से कलम से करते आपको फ़ायदा होता है। मतलब क्यों मीन्स बीज डालने तक खेती में ब्रॉडकास्ट करते हैं वो बहुत वो रोपाई करने के दिक्कत होती है, आपका लेबर वीडिंग करने के लेबर होते हैं, कास्ट ज़्यादा होते हैं।
जी जी
आप कलम से करते हैं ना, आपका ये फ़ायदा होता है, मतलब वीडिंग कम होता है, आपको इंटर इरिगेशन इंटर कल्टीवेशन करने के आसान हो जाएगा।
जी बिल्कुल। तो बीज से करते हैं तो थोड़ा समय भी लगता है पौध तैयार होने में, और फिर उसके बाद जाकर के हम खेतों में रोपाई करते हैं। कलमों से करते हैं तो सीधा कलम लगा सकते हैं हमारे किसान जो हैं खेतों में। तो कलमों से जब हम बुआई करते हैं तो उसमें भी दूरी का ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है।
कल में भी करने से मेन फील्ड में आपको कहते फसल रोपाई करने के ये सेम वो कर सकते हैं, साठ बाई साठ सेंटीमीटर दूर रखने पड़ेगा।
तो चाहे हम हम पौध लगा रहे हो या फिर कलमे लगा रहे हो, दूरी जो है वो साठ बाय साठ सेंटीमीटर की ही होनी चाहिए।
हाँ,
बिल्कुल। अब बात आती है हमारी डॉक्टर पुलैया खाद प्रबंधन की। अगर हम फसल लगा रहे हैं उसमें खाद देना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है, तो कौन-कौन सी खाद और उर्वरकों का इस्तेमाल कर सकते हैं किसान?
लेमन ग्रास के लिए खेती करने के लिए पहले आप वो जम, ज़मीन मिट्टी तैयार करने से करने से टाइम पे आप दस से पंद्रह टन एफ एम आपको गांव में मिलता है तो आप तैयार करने टाइम में डालने पड़ेगा। बाद में प्लांटिंग रोपाई करने के बाद में आप 100 kilogram nitrogen, 30 kilogram phosphorus, 30 kilogram potash प्रति वर्ष प्रति हेक्टेयर में डालने के ज़रूरी है। इसमें परंतु nitrogen one third of the nitrogen potash और फास्फोरस के साथ के बेसल डोज रूप में आप डालने के ज़रूरी है। शेष नाइट्रोजन आप प्रत्येक कटाई में बराबर मात्रा में आप डाल सकते हैं।
जी बिल्कुल। खाद प्रबंधन तो आपने बता दिया, अब बारी आती है खरपतवार नियंत्रण की। आपने बताया था कि जब पौध लगाते हैं तो उसमें खरपतवारों का भी काफ़ी खतरा रह सकता है, प्रकोप दिखाई दे सकता है, तो उसके लिए, उसकी रोकथाम के लिए क्या करें हमारे किसान?
इसके खरपतवार करने के फर्स्ट प्लांटिंग करने के बाद में ये वीड्स बहुत आते हैं, इसलिए आप थोड़ा ध्यान से फर्स्ट हाथ से ये वीडिंग करने का ज़रूरी है। बाद में आप दो महीने के बाद में ये ग्रोथ विकास अच्छे होते हैं, उसके बाद में ये कर वीड्स सब सप्रेस हो जाएगा। हर एक कटिंग के बाद में आप निराई वीडिंग करने के ज़रूरी है।
जी, निराई गुड़ाई कर देनी चाहिए जिससे खरपतवार जो है परेशान ना करे हमारी फसल को। अब मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपने बताया कि कटाई के बाद जो निराई गुड़ाई करनी चाहिए, तो पहली कटाई का समय क्या रहता है?
लेमन ग्रास के पहले कटाई का आपको बहुत इम्पोर्टेंट है। इसका पहले कटिंग नब्बे से सौ दिन पर प्लांटिंग करने के बाद में आप पहले कटाई करना पड़ेगा, नहीं तो वो आपको तेल में अच्छे क्वालिटी नहीं मिलेगा।
जी जी बिल्कुल, नब्बे से सौ दिनों तक जो है इसकी पहली कटाई कर देनी चाहिए। अब मैं आपसे जानना चाहूँगी, लेमन ग्रास को लंबे समय तक की फसल कहते हैं, यानी कि लंबी अवधि तक इसकी खेती की जा सकती है, तो एक साल में कितनी कटाई ले सकते हैं, यानी कि कितनी फसल ले सकते हैं हमारे किसान?
लेमन ग्रास फर्स्ट रोपाई करने के बाद पहले वर्ष में आपको तीन कटाई ले सकते हैं, बाद में अगले वर्ष में आपको पाँच से सात तक कटाई मिलता है।
जी जी, तो पहले वर्ष में तीन कटाई और लेकिन उसके बाद की अगर हम बात करें तो पाँच से सात कटाई भी हो सकती है और ज़्यादा उत्पादन मिलेगा तो निश्चित तौर पर आपकी आमदनी भी इससे बेहतर बनी रहेगी। अब मैं आपसे जानना चाहूँगी, कटाई के बाद क्या-क्या प्रबंधन कार्य करने की ज़रूरत होती है हमारे किसानों को?
लेमन ग्रास कटाई के बाद करने के बाद में बारह घंटे में धूप में रख सकते हैं। उसके बाद में आप डिस्टिलेशन द्वारा तेल निकाल सकते हैं। इसका तेल निकालने के डिस्टिलेशन में लगभग आपको तीन से चार चार घंटे लग जाता है। उसमें आपको प्रति हेक्टेयर प्रति वर्ष में आपको लगभग 200 किलोग्राम आपको उपलब्ध तेल उपलब्ध होता है।
जी बिल्कुल, तो कटाई के बाद जो है थोड़ी देर धूप में रखना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब बारी आती है इसके बाजार की। बाजार कैसा है लेमन ग्रास का?
लेमन ग्रास का बाज़ार में मार्केट थोड़ा फ्लक्चुएशन होता है। अभी इसका डिमांड अच्छा है। एक किलो लगभग तीन सौ से चार सौ रुपया पर किलो मार्केट रेट है।
300 से 400 रुपए प्रति किलो जो है बिकवाली की जा सकती है, लेकिन उसमें थोड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिलता रहता है लगातार।
हम्म। हम्म।
अंत में मैं आपसे जानना चाहूंगी, क्यों जुड़े हमारे किसान लेमन ग्रास की खेती से, क्या फायदा मिल सकता है उनको, क्या संदेश देना चाहेंगे?
इसका लेमन ग्रास खेती करने के आप पहले वर्ष में थोड़ा एक्सपेंडिचर होता है। एक साल बाने के बाद ये क्रॉप एस्टेब्लिश होने के बाद में आपको चार साल पाँच साल तक आप मेंटेन कर सकते हैं। इसका इनपुट बहुत कम होता है, आपका उपलब्ध ज़्यादा होता है। ये तेल बहुत इम्पोर्टेंट है, इसका आपका खेती करने के से बहुत लाभदायक हो जाएगा।
तो जाना आपने लेमन ग्रास की खेती आपके लिए कितने फायदे का सौदा साबित हो सकती है और किस प्रकार आप इसे बेहतर तरीके से कर सकते हैं। कार्यक्रम की शुरुआत में हमने आपको बताया था किन्नू के बागों की देखभाल आप किस प्रकार करें जिससे आपके जो बाग हैं वो अच्छे बने रहें, सुरक्षित रहें। इसी के साथ किसान भाइयों बहनों, आज के हमारे इस कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले अंक में करेंगे आपसे मुलाकात कुछ नई और महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर। नमस्कार।
चीनू के जाने के बाद।